कुछ बंदों ने मेरे इस वाले वीडियो को देखने के बाद कमेंट बॉक्स में सवाल पूछा कि आखिर Commander in Chief Kong और आकाइनो में फर्क क्या है, because आकाइनो एक Fleet Admiral है, उसके अंडर पूरा का पूरा मरीन आता है, उसके साथ एसएसजी मिल के काम करती है। पर अगर हम लोग देखने जाएं तो जो Commander in Chief Kong है वो आकाइनो को ऑर्डर दे सकता है, बस इतना ही क्या पावर है। ये चीज जो है ज्यादातर one piece फैंस को लगता है, because देखो हमने आज तक Commander in Chief को ज्यादा डिसीजन लेते हुए नहीं देखा है। ज्यादातर बड़े-बड़े डिसीजन एक तो आकाइनो लेता है टाइम स्किप के बाद, वरना गोरोसे लेती है। But Commander in Chief Kong जो है इसके पास भी काफी ज्यादा पावर है। जैसे देखो जितना भी जासूसी वाला जो लफड़ा है मरीन के साथ, ये दोनों अलग-अलग है। जरा ध्यान देना कि जो सीपी जीरो है वो मरीन के अंडर नहीं आती है, उससे ये अलग है और उसको अकाइनो ऑर्डर नहीं दे सकता है। ये लोग डायरेक्ट फाइव एल्डर्स के नीचे काम करते हैं, ऐसा one piece फैन समझते हैं, बट ऐसा नहीं है। कॉन्ग के पास पावर है कि वो तीन चीज को एक साथ हैंडल कर सकता है, मतलब तीन चीज को वो ऑर्डर दे सकता है, CP zero, marine and SSG. आप देखो वो डॉक्टर वेगापंक को ऑर्डर नहीं दे सकता, बट जो डॉक्टर वेगापंक है वो जो चीजें इन्वेंट करके बनाता है उस चीज को मरीन तक पहुंचाना है या नहीं पहुंचाना है, ये सारा डिसीजन कॉन्ग का होता है। साथ ही साथ सीपी जीरो वाला मामला तो मैंने बता ही दिया। और हाँ एक और बात, जो स्वाड है, स्वाड के जितने भी मेंबर्स है, इनकी जानकारी भले ही अच्छे से आकाइनो को हो ना हो, कॉन्ग को जरूर होगी, because देखो वो कमांडर है, उसके अंडर पूरा का पूरा भाई नेवी का जितना भी आर्मी है, जितना भी मतलब वर्ल्ड गवर्नमेंट का स्ट्रेंथ है ना, वो सब उसी के अंडर आता है। उससे ऊपर सिर्फ फाइव एल्डर्स आते हैं और बाकी सबको पता है यार उससे ऊपर कौन आता है या आती है। खैर देखो यही फर्क था।